महाराष्ट और हर्याना विधासभा चुनाव के नतीजे की तस्वीर अब साफ हो गई है महाराष्ट में भाजपा और शिवसेना की जोड़ी बहुमत के साथ सत्ता में पापसी के लिए तयार है लेकिन हर्याना में भाजपा को जटक लगा है बीजेपी हर्याना में बहुमत की आखड़े से दूर है इसी उमीद में कॉंग्रिस और जेजेपी अपनी कोशिशे जारी कर रही है और सरकार बनाने में जुट गई है महाराष्ट में कुल 288 विधान सवा सीटे हैं वहीं हर्याना में कुल 90 विधान सवा सीटे हैं दोनों राजियों में 21 अक्टूबर को एक साथ मददान हुआ था महाराष्ट में 60.46 और हर्याना में 65.75 प्रतीशत मददान हुआ था महाराष्ट में बीजेपी शिर्सेना सत्ता में तो आ रही है लेकिन इस बार पिछली बार से कम सीटे हाथ लगी है बीजेपी ने पिछले चुनाव में 122 सीटे जीटी थी लेकिन इस बार सो पर सिमर्टी दिख रही है वहीं शिर्सेना उसी तरे साथ के आंकड़े पर अटकी हुई है वहीं कॉंग्रेस ने इस बार अपने प्रतेशन में सुधार किया है चुनाव परिणाम आने के बाद मध्यप्रदेश के मुखमंतरी कमलनात ने कहा कि अब बीजेपी स्विकार करे कि जनता ने उसे रिजेक्ट किया है मोदी जी की सरकार को पांच महीने का समय हुआ और हर जगा उनका जनाधार खिसा गया है कमलनात ने कहा जनता कॉंग्रेस पर विश्वाज़ करती है जनता ने कॉंग्रेस पर भरोशा जाताया है पर लोगों को ये विश्वास हुआ एक वातावरन की बात होगी और ये गोश्नाओं और ये कर्दा और ये का समाय हम समाप्त होगे अंत में जो हमने वचन दिया है इसका जबाब हमें जनता को किसानों को देना पड़ेगा हमें भारतिय जनता पार्टी को नहीं देना कि ये नों ने 15 साल जूट बोला विचारों की आदर जूट बोलने की ख़दम नहीं हुई मुखमंत्री कमलनाथ ने कहा कि सोनिया गांधी के नेतरत्व में कॉंग्रेस आगे बढ़ रही है उनके नेतरत्व में 2004 में अटल बिहारी बाजपई से कॉंग्रेस में मुकाबला किया और सोनिया जी ने बाजपई जी को घर बिठा दिया था जाबुआ के भूरिया वर्सिल भूरिया में कॉंग्रेस के कांसी लाल भूरिया ने बीजपई के भानुप भूरिया को हरा दिया है मतगर्णा में कॉंग्रेस प्रत्याशी कांसी लाल भूरिया लगातार बढ़ध बनाये हुए थे भूरिया ने कहा कि ये कमलनास सरकार पर जद्धा का भरूसा है मैंने हमेशा जाबुआ के विकास पर ध्यान दिया है बीजेपी ने लोगों को गुमरह करने की कोशिश की है लेकिन वे इंद की इस चाल को समझ गए उन्होंने कहा कि सोनिया गांधी का नेतरत्व बहुत ही सक्थ है और पूरे देश की कॉंग्रेस एक जुट हो गई है राहुल जी और प्रेंका जी सब मिलकर कॉंग्रेस को और मजबूत कर रहे है भूरिया ने कहा कि भाजपा ने 15 साल तक मधपतेश के लोगों के लिए कुछ नहीं किया और कॉंग्रेस की सरकार आते ही जनता के लिए कितनी चीज़े की गई किस्तानों का कर्द माफ हो गया है उनके समर्थकों ने पठाके फोर कर जीत और दीपवली का जश्न शुरू कर दिया है सीम कमलनास ने भी कांतिलल भूया को बढ़ाई दी है मंत्री पीसी शर्मा ने भी कहा कि यह कमलनास सरकार पर जनता का भरूसा है हमने सरकार बनाने के लिए बाद जो काम किये बहत जनता को पसंद आये हैं चितरकोट में मुख्य मुकावला कॉंग्रिस भाचपा उमीदवारों के बीश था उप्चनाव की मदगर्णा सुभा आट बजे से जग्दलपूर के धरमपुरा इस्थित महिला पॉल्टेकनेकर कॉलेज में ही हो रही थी और यहां शुरुवाती चरण से ही कॉंग्रिस पृत्याशी राजमन बेंजयाम ने बढ़त बना रखी थी इस जीत के साथ ही कॉंग्रिस खेमे में उत्साह का वातवरण है कॉंग्रिस सुर्प्देश अद्रेक्ष मोहनमर काम भी जग्दलपूर पहुच गए है अपनी जीत के बाद बेंजयाम ने कहा कि कॉंग्रिस की रिती नीती और भूपेश बखेल सरकार में जो काम किये हैं उससे मतदाता प्रभावित हुआ है उनके साथ ब्रस्टाचार किया है और मुलभूत सुविदाओं से वंचीत रखा है उन चीज़ों को लेके मैं मतदाताओं पर पहुचा और मेरी प्रात्मिक्ता रहेगे कि वहां के चेतरे के लोगों को मुलभूत सुविदाओं से जोने मेरी पहली प्रात्मिकता चुनाव मैदान में छे प्रत्याशियों की किस्मत दाओं पर लगी थी इनमें कॉंग्रेस से राज्मन बेंचाम, भाजपा से लक्षूराम कश्यप, CPI से हिड मोराम मंडावी, जकांच से बोम डाराम मंडावी और निर्दली लखेश्वर कवासिवा रितिका कर्मा शामिल है राकेश सिंग ने जाबवा उपचुनाव हारने के बाद कहा कि जाबवा कॉंग्रेस की परंपरागत सीट है, जब जब कॉंग्रेस का बागी चुनाव लड़ता है तब ही हम जाबवा जेते है जन्ता ने जो लिणने कीया उसे सरजो का कर सुझार करेंगे उप्चुनाव में सरकार के पक्ष में लोगों का रुझान खुता है सरपंच सचिवों को दराया धमकाया गया इसलिए भी यह परिडाम आया है उन्होंने कहा पूरे मद्धिप्रदेश में सरकार को लेकर भीशन आकरोश है उप्चुनाव को जीतने से यह नहीं मारा जा सकता कि सरकार अच्छा काम कर रही है हम ऐसा मानते हैं कहीं ना कहीं इसका आसर भी चुनाव के परणाम पर हुआ है लेकिन लोगतंत्र है हम लोगतंत्र में विश्वास रखने वाले लोग हैं और इसलिए जनता जो भी निर्ने करेगी सम्मान के साथ सर जुका कर उसको स्विकार करेंगे बीस्पी की तेश तर्रार विधायक रमबाई ने ग्रह मंत्री वाला बच्चन से मिलकर जेल विभाग में चल रहे कारप्शन की पोल खोल दी उन्होंने ग्रह मंत्री बाला बच्चन से दमो जेल के कैदियों से जेल सुप्रिडेंडेंड द्वारा वसूली की शिगात की है रमाबाई का आरोप है कि 50,000 रुपे उनके परिचे 16 कैदियों से मांगे गए उन्होंने आरोप लगाया है कि जेल में बेकसूर लोग बंध है रमाबाई ने पूरे प्रदेश में जेलों पर सवाल खड़े किये हैं और वहां करेप्शन होने की बात कही है रमाबाई ने चेतावनी दी अगर यह समस्या हल नहीं हुई तो मैं धर ना दूँगी पहले तो पूरे मद्ध प्रदेश की जेलों में बहुत प्रताड़त हैं कैदी हवालाती सभी दोसी भी हैं और मिर्दोस भी पिड़े हैं ये सभी जानते हैं पर जेलों में सुपरडेंट और जेलर बहुत खराब इस्तिती करें इसका पिर्माण मेरे पास पर सुपरडेंट ने पिटवाया था कि पीछे पूरी खाल उसकी काली पड़ी है मेरे परिबार से भी 16 लोगों के हिसाम में 99,000 रुपे सुपरडेंट ने मांग रखी वह देने से मना कर दिया तो इन लोगों ने एक स्कोट में भी अप्ली केशन लगाई अपने जब भोपाल में मंत्री जी के हाँ भी एक चिठी लिखी के उत्पात कर रहे हैं तब भी एक निक्षण कर लें जेल का और सभी कैदियों से पूछलें के क्या है क्या इस्तिती है सब भावना अधिकार मंच ने साथ नमबर चोराहे पर Гमल्ना सरकारी दमनकारी नेकियों एवम हर वर्ग के साथ की जा रही बादा खिलाफी की विरोध में जुन जुना वजा का प्रदशन किया इस अफसर पर सायोजक दुर्गेश के स्वानी ने कहा कि कमलना सरकार करमचारियों को उन्हीं का वीतन चार दिन पूरवदे कर अपनी पीठ थप थपा रही है अपे तूर इस सरकार को करमचारियों को बोनस देना चाहिए था उन्होंने कहा प्रदेश के किसानों का कर्द माफ कर मौपजे की राशी उनके खाते में डाल कर बेरुसकार युवाओं के खाते में प्रतिमहा 4,000 रुपे डाल कर कर न्याओं के खाते में 51,000 रुपे डाल कर एवं प्रदेश की जनता को दिये गए वचनों को रिभा कर उनकी दवनकारे नीकियों से प्रदेश की जंता त्राही त्राही कर रही है। महेश शर्मा ने कहा कि प्रदेश की कमलनास सरकार जिन वचनों को देकर अस्तित्व में आई थी अब वो अपने वचनों से मुकर रही है। सिवर लाही सिथाना अंतरगत भाश्पा कारले के पीछे रहने वाली 15 वर्षी नावरेक आशी दिवेदी 20 अक्टूबर को सुवा अचानक लापता हो गई। परिजोन ने पुलिस पर तलाश में डिराई बरतने का आरोप लगाते हुए थाने का गेराव किया। ये जो है तो मुझे बीस ताज के रहतना है। ये तो मुतिन सिंग बगेल का वो चलता था। और कोई उसके भूप में और दो तीन लड़की हैं। वही सब ये काम की है। ये जो है यहीं से हमारे कौर्टर से लेका हास हुआ। चार दिन से लापता बच्ची के परिजन परिशान है। उन्हें आशंका सता रही है कि पुलिस की लापरवाई से बच्ची के साथ कुछ अन्होनी घटना ना हो जाए। वहीं सिविल लाइन थाना प्रवारी राजकुमार मिश्रा ने बच्ची के परिजनों से कहा कि हमारे पास और भी कारे रहते हैं। जिस सुनकर बच्ची के परिजनों ने डी आई जी अविना शर्मा के पास जाकर गटना की शिकायत दर्ज कराई। अविना शर्मा ने आश्वासन दिया है कि जल्दी ही बच्ची को घर वापत लाए जाएगा और थाना परभारी के द्वारा दिये गए इस अनर्गल बयान की जाच कराई जाएगी। यह 20 तारिक को सुवह घर से घर पे नहीं पाई गई। अनकी महता जी गई थी गई तो बाद में आकर के देखा तो नहीं थी। 15 वाश आयों होता रहे हैं और इसकी सरगरमी से हम लोग तलाश कर रहे हैं। अभी पुरे डेलिगेशन परिजनों का मिलने आया था और उनको ऐसा लग रहा था कि पूरी सुपनी ततपरता से उसमें वेचना नहीं कर रहे हैं। पर निर्देशित कर दिया है थाना प्रवारी को और एक विशेश दल पकढ़ित कर दिया है। सारे चार लाग रुपे लूटने की वारदाद गौलियर के सबसे सुरक्षित इलाके सिटी सेंटर में हुई जहां बैंक में पैसा जमा करवाने आया 58 साल का मुनीम वासुदेव पिश्टल हाथ में लिए धंका रहे लुटरों की जान से परवा किये बिना उन से बढ़ गय बदमाश ने एक फायर किया इससे भी मुनीम डरा नहीं और उसने लुटेरों का पीशा किया भागते समय लुटेरा लल खडाकर जमीन पर गिरा मुनीम उस पर हावी हुआ तब ही घार्ट लगाए खड़े दूसरे बदमाश ने मुनीम के सीने पर ताबर तो गोलियं शरा पूरे घटना करम के समय पास ही बैंक का गनमें खड़ा था लेकिन हमत दिखाने के बदले वो डरकर अंदर भाग गया जदी लुटेरों को गार्ड अपनी बंदूग से जवाब देता तो संभव है लुटेरों के हौस ले पस्त की जा सकते थे बैंक गार्ड बाद में नहीं आया लुट की घटना से तीन दिन पहले ही विश्विद्यारे थाने के एसाई ने इस्टेट बैंक प्रबंदन को चेताव नितीज़ी के गेट पर डंडा दारी गार्ड नहीं गनमेन बैठाए जाए कभी भी वारदात हो सकती है रोटीन बैंक निरेक्ष्टन के दोर वारदात को अंजाम देने वाले बदमाशों की संक्या घटना इससर पर तीन देजर आ रही थी ये डार्क ग्रे कलर की आपशिया पलसर जैसी बैइक पर सावार होकर बदमाश बैंक के बाहर पहुंचे थे एक बैइक को स्टार्ट कर बदमाश बैठा रहा एक बदमाश जि वो अंदर मुनिम से बैग चिनने पहुंचा उसका चेरा खुला हुआ था उसके ललख खलाने पर दूतरा बदमाश सामने आया जिसने ताबर तोर फाइरिंग की लेकिन उसका चेरा साफी से ढखा हुआ था दोनों तीसरी बैग सावार साथी के साथ बैठ कर भाग गए वा पुलिस ने मर कायम का रिजान शुरू कर दिया है मिस्वरात पुलिस के अनुसार ग्राम सतलापूर मंडी दीप का रहने वाला मनोज सूरवेंशी मेकेनिक है वो मेपल मॉल के छटवी मंजल पर एसी डक्ट में काम कर रहा था और वो यकायक नीचे आकर गिरा जिससे उसकी मौत होई उसके साथियों ने बताया कि जब काफी देर तक मनोज नहीं दिखा तो साथियों ने उसे डूंडा लगवग 20 निट बाद उसकी बॉड़ी बेस्मेंट पे मिली मनोज के साथ काम करने वाले कंशिया जीओं का कहना है कि उन्हें अस घट्ना के बारे में कुछ पता ही नहीं चला क्योंकि सब अपने अपने काम में लगे वोगे थे हम सोचे बात कर रहा है उसके बाद हम लोग काम करने लगया तो टाइम हो गया हमें आदा एगंटा लगया सर सुरिबंची ज्यादा दिन नहीं साथ में यह आता था जब काम अभी आज वाया और तीन-चार दिन पहले आया थे दो बारे करीबन साथ में लगे रहा है और फता नहीं कहाँ आए वह जल्दी आज वसाइड़ा थे पुलिस अभी शुन लिजे पुलिए बात में तो फिर मैं वहां से पुरंत में आ रहा हूं करीबन मैं पंद्रे-बीस में बात है तो आट बें तक मार आई गया तो जैसे मैं बहार अचाना काम लोगों ने लहार के दबोह ठाने का घराव कर दिया लोग ठाना प्रभारी से नाराज हैं गश्ट के दौरान ठाना प्रभारी विजय सिंग तोमर ने एक युवक के साथ देवजह मार पीट की लोगों का आरोप है कि ठाना प्रभारी लोगों पर रॉप जताने के लिए किसी भी पिटाई कर देते हैं अब उन्होंने एक सबजी बेचने वाले को बेवजा मार दिया इससे लोग आक्रोशित हो गए और पोलिस स्टेशन का घराव कर दिया मार पीट करने वाले ठाना प नज़र से नस्ट कर दिया गया यह शराब दस साल पुरानी बताई जा रही है जिसके नायरे में 1124 प्रफरंट शल रही थे जिसका निप्टारा होने के बाद आपर कलेक्टर और आपकारी अधिकारी की उपरस्तिती में इसे नस्ट करने की कारवाई की गई जब शल रही थ है तो ऐसी मदरा है साथ ही बिविन्ने सरकलों में पिछले वर्सों में जतने भी आपकारी प्रकण दर्ज हुए उनमें नियाले से निराकरत होने के बाद नश्ट करन के आधिस प्राफ्त हुए थे जिनका आज लगभग 1124 प्रकण यहां पर उनके अंतर का सराब जब तकी विनिस्टी करन की कारवाई की जाती है ताकि कोई भी लोग उसका उपयोग नहीं करें और किसी प्रकार की मतलब लोगों को